आप जैसी Option Trading में आते हैं आप लगभग सब कुछ सीखते हैं। आप कैंडलस्टिक्स पैटर्न सीखते हैं, आप चार्ट पैटर्न सीखते हैं, आप support resistance, supply demand, dynamic resistance support सारा कुछ सीखते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आपके हाथ में क्या आता है लास्ट में? सिर्फ लॉस, लॉस और लॉस। ऐसा क्यों है? क्योंकि आप जैसे ही सोचते हैं कि मार्केट मैंने यहाँ पर पोजीशन बनाया है, मार्केट ऊपर जाएगा, मार्केट ऊपर ना जाके मार्केट नीचे चला जाता है। आपको लगता है मार्केट नीचे जाएगा, मार्केट थोड़ा नीचे जाके मार्केट वहां से ऊपर चला जाता है। तो ये कौन है जो मार्केट को मूव करता है? हमने तो यहाँ पर ट्रेड ले लिया इसी चक्कर में कि हम जो ट्रेड सोच विचार करके ले रहे हैं कि मार्केट हमारे दिशा में चलेगा, पर मार्केट हमारी दिशा में चलता ही नहीं है। तो फिर कौन है जो उस दिशा में ना चला के अपने हिसाब से मार्केट को और ऊपर नीचे करते रहता है? इन्हीं को हम कहते हैं FIIs और DIIs। कौन लोग हैं ये? ये वो लोग हैं जिनके पास बेशुमार पैसा है। Option Trading में काम करने वाले तीन प्रकार के लोग होते हैं, या यूं कह सकते हैं स्टॉक मार्केट में काम करने वाले तीन प्रकार के लोग होते हैं। सबसे पहले आते हैं FIIs। FIIs का मतलब होता है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स। ये विदेशी कंपनी होती है, विदेशी लोग होते हैं जो हमारे भारत में निवेश करते हैं। सीधा सीधा शाब्दिक इसका अर्थ समझिए अंग्रेजी से हिंदी में। दूसरे होते डोमेस्टिक। डोमेस्टिक मतलब स्वदेशी, भारतीय। हमारे जो भारतीय इन्वेस्टर्स है, जो यहाँ पे भी सिर्फ वो लोग नहीं जो बहुत थोड़ा बहुत खर्चा करते हैं, ये ये भी बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन होते हैं, म्यूचुअल फंड्स होते हैं। और तीसरे होते रिटेलर्स, मैं और आप, रिटेल ट्रेडर्स उनको कहते हैं। अगर पैसों के मामले में देखा जाए तो रिटेल ट्रेडर्स के पास कितना पैसा होता है? एक रुपए से लेके दस करोड़ तक मार्केट में इन्वेस्ट करने लायक पैसा होता है एक रिटेल ट्रेडर के पास। मतलब मैं छोटे रिटेल ट्रेडर से बड़े रिटेल ट्रेडर की बात कर रहा हूं। लोग इसके अंदर ही ट्रेड करते हैं, खासकर ये लोग होते हैं बायर। और जो आपको यहाँ पे FIIs दिखाई दे रहा है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, इनके पास कितने होते हैं? इनके पास लाख करोड़ होता है। एक करोड़, दो करोड़, दस करोड़, पाँच सौ करोड़ नहीं, लाख करोड़ होता है, उससे भी ज्यादा होता है। इनके पास बेशुमार पैसा होता है, इसलिए वो लोग मार्केट को ऊपर और नीचे ले जाने की ताकत रखते हैं।
यही वो लोग हैं, यही वो चीज़ है जो मार्केट को आपकी दिशा में ना ले जाके वे लोग अपनी दिशा में मोड़ देते हैं। तो बेहतर है कि if you can't beat them just be with them, मतलब आप अगर उन्हें हरा नहीं सकते तो बेहतर है कि आप उनके साथ हो जाइए। मतलब ये हुआ कि अगर आप ट्रेडिंग करने आ रहे हैं और आपको लगता है कि आपका दिशा बार-बार गलत होता है, तो आप फॉरेन इन्वेस्टर्स FIIs DIIs जिस तरफ मार्केट को लेके जा रहे हैं आप उस तरफ अगर चले जाएंगे तो फिर आपका जो फ़ायदा है, आपका जो सफलता है वो तय है। अब ये फॉरेन इन्वेस्टर्स में क्या-क्या चीज़ें होता है, इनके कुछ कंपोनेंट्स हम देख लेते हैं, फिर आगे की बात करेंगे। तो कंपोनेंट जो होता है FIIs का, सबसे पहला होता है डेली ऑप्शंस एक्टिविटी, कि मार्केट में Option Trading में डेली क्या-क्या चीज़ें हो रहा है, तो ये एक FIIs का एक कंपोनेंट है। मतलब FIIs कंपोनेंट का मतलब ये है कि FI जो है ये पांच चीज़ों से बना हुआ है, उसमें ये पांच सामग्रियां हैं। तो सबसे पहला वाला कौन सा है? सबसे पहला है कि वो डेली ऑप्शंस के एक्टिविटीज़ पे ध्यान देता है। अगला है डेली फ्यूचर्स एक्टिविटी, वो फ्यूचर्स के एक्टिविटी पे भी ध्यान देता है। तीसरा है change in futures of OI, इस पे भी बहुत बड़ा काम करता है कि फ्यूचर्स के ओआई में किस तरीके से बदलाव आ रहा है, ये भी FIIs का एक कंपोनेंट है। चौथा है options positions as of day, फिलहाल आज के तारीख में ऑप्शंस का पोजीशन क्या है उस पे निगरानी रखना, उसको एनालाइज करते रहना, ये भी FIIs का एक कंपोनेंट है। और फिफ्थ और आखिरी है स्टॉक एक्टिविटी, क्योंकि देखिए स्टॉक से ही स्टॉक का तो बंच होता है, हम जिसमें इंडेक्स में हम जो काम करते हैं, बैंक निफ्टी हो, निफ्टी हो, फिन निफ्टी हो, सेंसेक्स हो, ये तो these are the bunch of stocks, एक ग्रुप है स्टॉक्स के, तो उन पे भी नज़र रखता है कि वहाँ पर क्या काज काम हो रहा है। तो ये होगी बातें हमारे कंपोनेंट्स ऑफ FIIs का। अब हम बात करेंगे कि FIIs और DIIs प्रतिदिन काम कैसे करते हैं और ये डेटा हमें कहाँ मिलेगा। तो आइए मैं आपको उस डेटा के बारे में मैं आपको लेके चलता हूँ, जहाँ पे आपको ये डेटा बहुत आसानी से आपको दिखाई देने वाला है। आइए तो देखिए, हम अगर देखते हैं यहाँ पर, तो ये आपका डेटा है FIIs और DIIs का। FIIs और DIIs का डेटा आपको कहाँ मिलेगा, मैं थोड़ा सा इसको यहाँ से हटा देता हूँ। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा FII DII activity. आप अगर गूगल पे जाके सर्च करेंगे FII DII activity तो आपको बहुत सारे वेबसाइट्स मिलेंगे, इंक्लूडिंग मनी कंट्रोल, एनएसई का भी डेटा आपको दिखेगा, वो आप बहुत कुछ आपको वहाँ पर दिख जाएगा। उनमें से मैंने जो चूज़ किया है वो है स्टॉक एज का। आप भी इसको चूज़ कर सकते हैं। मैंने बस इसलिए किया है क्योंकि इसका जो इंटरफेस है मुझे बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है, मुझे समझने में, देखने में, इसकी जो डेटा है, आंकड़े हैं, समझने में थोड़ा आसानी होता है। आइए अब हम बात करते हैं कि एफ I data तो हमने चार्ट तो निकाल लिया है, अब ये मार्केट में काम कैसा करता है, वे लोग काम कैसे करते हैं। आप अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें दिखाई दे रहा है। सबसे पहले क्या क्या यहाँ पे एफ I cash market, और अच्छा एक बात और है, आपको इसमें जो कॉलम में जो जाना है वो आपको डे वाइज में जाना है। यहाँ पे बहुत सारे C M, C M provisional लिखा हुआ है, C M SEBI, F P I, sectoral activity, derivatives, आपको इन सब किसी में भी नहीं करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे डे वाइज को क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पे एफ आईज और डी आईज का जो पिछले दिन का जो कामकाज का खरीदारी बिकवाली का जो डेटा है वो आपको यहाँ पे मिलेगा। अब आपको यहाँ पर किन किन चीज़ों पे ध्यान देना है उस पे बात करते हैं। सबसे पहला यहाँ पे हम देखते हैं कि फ्राइडे थर्टी अगस्त लिखा है। थर्टी अगस्त का मतलब शुक्रवार, आज था सोमवार। आपको हमेशा यहाँ पे एक दिन जो ट्रेडिंग सेशन हो चुका है उसका डेटा आपको दिखेगा। शनिवार रविवार छुट्टी था, इकतीस अगस्त और एक सितंबर को छुट्टी था, इसलिए तीस अगस्त का आपको यहाँ पे डेटा दिखाई दे रहा है। सबसे पहला यहाँ पे एफ आई कैश मार्केट और डी आई कैश मार्केट, इसका मतलब है कि एफ आईज ने मार्केट में कितना कैश देके खरीदारी की है या बिकवाली की है। आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर ऊपर में आपको एक चीज भी दिखाई दे रहा है, यहाँ पे करोड़ लिखा हुआ है, मतलब ये कई सौ रुपए, हजार रुपए, लाख रुपए में नहीं, ये करोड़ में खरीदारी होती है, करोड़ में बिकवाली होती है। साथ में मैं आपको एक बात बता दूं कि इसमें जो डी आईज है वो ज़्यादातर स्टॉक में निवेश करते हैं, ना कि ऑप्शंस में। इस बात को आप याद रखिएगा। अब आपको अगर दिख रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे एफ आईज ने काम किया है, एफ आईज ने खरीदारी किया है तीस तारीख को लगभग पाँच हज़ार तीन सौ अठारह करोड़ का, और डी आईज ने यहाँ पे बिकवाली किया है ऑलमोस्ट तीन हज़ार एक सौ अट्ठानवे करोड़ मार्केट ने बिकवाली किया है डी आईज ने। सबसे पहले मैं आपको कुछ ज़रूरी बातें एफ आईज और डी आईज के डेटा के बारे में ज़रूर बताना चाहूँगा, और वो ये है, आप अगर Option Trading में बहुत दिनों से, महीनों से, सालों से ट्रेड कर रहे हैं, आपने बहुत अलग-अलग स्ट्रेटेजीज को अप्लाई किया है और आपको अप्लाई करते करते एक चीज़ का बिल्कुल ये कंफर्म आपने कर लिया है कि कोई भी स्ट्रेटेजीज दस में दस नहीं दे सकता, सौ में सौ नहीं दे सकता। मतलब अगर आप दस ट्रेड लेते हैं तो उनमें से कम से कम विन रेट जो होगा वो सात होगा, आठ भी हो सकता है। लेकिन अगर आप दस के दस ट्रेड लेंगे तो सभी के सभी वो प्रॉफिटेबल नहीं हो सकते।
उसी तरीके से FII और DIIs का जो डेटा है वो मार्केट पे बिल्कुल उसी तरीके से काम करता है। ये ज़रूरी नहीं है कि जो डेटा आप यहाँ पे, ये जो डेटा ये तो सच है, यहाँ पे FII ने इतना ही खरीदा है, DIIs ने इतना ही बेचा है, इसमें कोई झूठ बात नहीं है, लेकिन इसका असर अगले दिन मार्केट में गारंटी के साथ 100% पड़ेगा ही पड़ेगा, ये ज़रूरी नहीं है। इस बात को याद रखिएगा। पर हाँ, इसका असर पड़ता भी है। कुल मिला के कम से कम अगर आप 10 दिन इसके बेस पे ट्रेड लेंगे तो आपको 6 से 7 दिन आप प्रॉफिट में होंगे, लेकिन बाकी दिन आपको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। मैं आपको उदाहरण के तौर पर बताता हूं, मार्केट में बड़े मूव्स कब आते हैं, सबसे पहले हमें ये चीज समझना पड़ेगा। देखिए, मार्केट में बड़े मूव्स तब आते हैं जब किसी की बिकवाली कम है और किसी की खरीदारी ज्यादा है। सबसे पहला कंडीशन ये है। मान लीजिए FII ने बड़े पैमाने पे खरीदा है, बहुत बड़े पैमाने पे, जैसे कि मान लीजिए दस हज़ार करोड़ का मार्केट में इन्होंने खरीद लिया है, टेन के सी आर इन्होंने खरीदारी की FII ने। और DI की अगर मैं बात करूं तो DI ने यहाँ पर आ, बेचा है, लेकिन मान लीजिए 500 करोड़ ही बेचा होगा। तो उस हिसाब से FII का यहाँ पे पलड़ा काफ़ी भारी हो जाता है, जिसके कारण हम मार्केट में अच्छा खासा एक बुल रन देख सकते हैं। और मार्केट में बड़े मूव्स के लिए 1000 के ऊपर आंकड़ा चाहिए होता है, तब जाके मार्केट में ठीक-ठाक अच्छा खासा मोमेंटम आता है। लेकिन उसके जगह पे अगर आप FII जितना बिकवाली कर रहा है और DIIs उतना ही बेच रहा है, तो मार्केट में बड़े-बड़े मूव्स नहीं होने वाले, क्योंकि यहाँ पे दोनों का अगर आप देखने जाएंगे तो दोनों लगभग लगभग सेम सेम हो जाते हैं। तो ऐसे समय पे ये, ये घटना होने की संभावना ज़्यादा होती है। आपको मैं और एक कंडीशन बताता हूँ कि ये ज़रूरी नहीं है कि मार्केट में बड़ी सी बिकवाली है, बड़ी सी खरीदारी जब आप FII DIIs में देखेंगे तो अगले दिन आपके बड़े मूव्स देखने को मिलेगा ही मिलेगा। कई बार ऐसा होता है कि मार्केट में FII और DIIs बहुत कम खरीदारी करते हैं, लेकिन मार्केट में मूव्स बहुत बड़े आते हैं। मैं आपको एक उदाहरण देता हूं। अगर हम चले जाते हैं 19 तारीख, 19 तारीख का मतलब है, आ, मैं आपको दिखाता हूँ, ये 21, 20 और ये 19। अब 19 तारीख का मार्केट देखिए, मैं जो आपको बताना चाहता हूँ आपको यहाँ पे इंटरेस्ट भी आएगा, कुछ चीज़ें समझ में भी आएगी। अगर आप यहाँ पर देखते हैं FII का डेटा क्या कहता है, FII कैश में कितना हुआ है, यहाँ पे FII ने लगभग 2600 माल यहाँ पे बेचा है, 2600 करोड़ का। और DIIs ने क्या किया, वहीं पे 1800 करोड़ का माल खरीदा है।
अब उस हिसाब से जैसा कि मैंने अभी तक हम मई महीने, अगस्त महीने के 30 तारीख का देख रहे थे, वहाँ पर लगभग 5000 करोड़ का एफ आईज ने खरीदारी किया है, 3000 करोड़ के आसपास डी I ने बिकवाली की है, पर मार्केट में आज के दिन 2 तारीख को मोमेंटम नहीं आया था, ज़्यादा मार्केट मूव किया ही नहीं। लेकिन 19 तारीख का डेटा हमें ये कह रहा है कि मार्केट में उससे भी कम, जितना शुक्रवार को खरीदारी बिकवाली हुई थी उससे भी कम एफ आईज ने बिकवाली किया है और डी आईज ने यहाँ पे खरीदारी किया है। तो उसके हिसाब से 20 तारीख को मार्केट बहुत कम चलना चाहिए। मैं आपको दिखाता हूँ कि 20 तारीख को हुआ क्या था। आइए, अभी हम आ गए हमारे 19 तारीख के चार्ट पे और मैंने आपको दिखाया कि 19 तारीख को खरीदारी कितना हुआ था। लगभग यहाँ पे एफ आईज ने काफ़ी सारा बेचा हुआ है 2000 के आसपास और डी आईज ने खरीदा है लगभग 1800 के आसपास। अब यहाँ पर अगर हम देखते हैं कि फिर 20 तारीख के हिसाब से तो 20 तारीख मूव ज़्यादा नहीं करना चाहिए था, लेकिन हम जैसे 20 तारीख को पहुँचते हैं हम देखते हैं कि मार्केट में बहुत बड़े बड़े यहाँ पे कैंडल्स बनने शुरू हो गए। मार्केट लगभग शुरू होने के साथ साथ 500 पॉइंट्स मार्केट ऊपर चला गया और अगले ही दिन मार्केट उतना सारा नीचे भी चला आया। उसी समय 12 बजे 1 बजे के बाद से लेके मार्केट जहाँ तक पहुँचा था उतना ही मार्केट करेक्ट भी हुआ था। तो कुल मिला के इससे हमें एक संकेत तो जरूर मिलता है कि मार्केट अगर एफ आईज और डी आईज का खरीदारी और बिकवाली का प्रोपोर्शन अगर एक रहता है, जैसे एफ आईज ने लगभग बेचा है दो हज़ार, दो, दो हज़ार करोड़ के आसपास, डी आईज ने यहाँ पे खरीदारी किया था लगभग 1800 के आसपास, 1600 के आसपास। तो दोनों का प्रोपोर्शन देखने जाते हैं तो सेम सेम हो रहा है, बिकवाली जितना है खरीदारी भी लगभग लगभग उतना है। उस दिन हमें क्या दिखाई देता है कि मार्केट में मूव आए या ना आए, मार्केट जहाँ से शुरू होता है वहीं पे आके लगभग लगभग खत्म होता है। लेकिन बड़े मूव्स आएँगे या नहीं आएँगे इसकी गारंटी एफ आईज और डी आईज के डेटा से पता नहीं चलता है, आ भी सकते और नहीं भी। मैं आपको आज का उदाहरण दिखा देता हूं। आज है 2 तारीख। मैं थोड़ी देर पहले आपसे मैं आपको मैं बता रहा था कि मार्केट लगभग 5000 एफ आईज ने खरीदा खरीदारी किया था 5000 के आसपास, और यहाँ पर डी आईज को अगर हम देखेंगे तो लगभग 3000 के आसपास मार्केट में इसने बिकवाली किया था। कब? 30 अगस्त को। ठीक है, मैं आपको एक बार वो डेटा भी मैं आपको दिखा देता हूँ तो आपको चीज़ें थोड़ा सा और कंफर्म हो जाएगा। ये देखिए, ये 19 तारीख और आज का देखिए, ये 30 तारीख है और यहाँ पर अगर देखेंगे तो एफ आईज ने लगभग 5000 के आसपास खरीदारी किया था और डी आईज ने लगभग यहाँ पर 3000 के आसपास बिकवाली किया। तो प्रोपोर्शन अगर देखने जाते हैं तो लगभग लगभग हाँ यहाँ पे एफ आईज थोड़े ज़्यादा लेकिन सामान के आसपास बहुत है।
आज का डेटा क्या कहता है, अब देखिए आज का डेटा देखिए। आज का डेटा हमें कह रहा है कि मार्केट जहां से शुरू हुआ लगभग घूम फिर के मार्केट वहीं पे बंद हुआ। तो मैंने जो आपको बताया कि मार्केट अगर थोड़ा बहुत फर्क में रहेगा तो मार्केट मूव करेगा भी, तो लगभग जहां से शुरू हुआ था वहीं पे बंद होगा। लेकिन ये पूरी तरीके से एक सटल नियम नहीं है। कोई कोई दिन होगा जहाँ पे मार्केट में आप एक दिन पहले देखेंगे कि एफ आई में खरीदारी बिकवाली बहुत कम हुआ है, उसके बावजूद भी मार्केट बहुत अच्छा खासा मूव किया है। लेकिन किसी दिन आप देखेंगे कि सबके सब ग्रीन है, उसके बावजूद भी मार्केट हिला नहीं है। किसी दिन उसके हिसाब से हिलेगा भी, चलेगा भी। तो कुल मिला के मेरा सिर्फ यही कहना है कि आप एफ आईज और डी आईज के डेटा को देख के ट्रेड ले सकते हैं, लेकिन साथ में अगर आप दूसरे एक्टिविटी देखिए, एफ आईज और डी आईज ने क्या किया है, सबसे पहले एक दिन पहले खरीदारी कर ली है, लेकिन जब मार्केट खुलता है तो यहाँ पर फिर वो लोग पिछले दिन के हिसाब से अपने आप को नहीं रखते, वो मार्केट में अपने हिसाब से चार्ट को चलाने की कोशिश करते हैं अगले दिन। मतलब आज की दो है दो सितंबर, आज एफ आईज ने डी आईज ने जितना भी खरीदारी बिकवाली किया होगा तो वो लोग उस पर उतना ध्यान नहीं देते जो कल के दिन मार्केट तीन तारीख को खुलने के बाद देने वाले हैं। तो उस समय अगर आपको ट्रेड करना है तो वो बहुत शानदार सबसे ज़्यादा ट्रेड वो सफल माना जाएगा। लेकिन हाँ, उसके एक दिन पहले जो एफ आईज और डी आईज ने जो खरीदारी की थी उसका असर आपको अगले दिन थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा। हर रोज नहीं मिलेगा लेकिन मिलेगा ज़रूर। तो आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मार्केट में मोटा-मोटा अगले दिन किस तरीके से ट्रेड हो सकता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।